नमस्कार। आज Jansarokarmanchtonk के द्वारा आयोजित आज का विषय आचार्य कुल और विनोबा भावे, इस विषय पर आप सभी साथियों का हृदय से विनम्रतापूर्ण स्वागत है। मित्रों, आचार्य कुल, ये आचार्य कुल विनोबा भावे के द्वारा स्थापित उनकी एक सबसे बेहतरीन कृति है। इस आचार्य कुल को बहुत कम लोगों ने समझा, जाना और आज भी आचार्य कुल की स्थापना के लंबे अवधि के बाद भी आज तक लोग आचार्य कुल को बहुत अच्छी तरह से नहीं जान पा रहे हैं। इस Jansarokarmanch के माध्यम से आचार्य कुल के बारे में कुछ बताना मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और मैं आपके सामने आचार्य कुल के लिए कुछ भी बात शुरू कर सकते हैं। तो साथियों, आचार्य कुल को समझने के लिए हम आचार्य कुल के तीन चार आयाम को लेकर आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। सबसे पहले हम आचार्य कुल के इतिहास को लेकर आपके सामने बात करेंगे, फिर आचार्य कुल का उद्देश्य क्या है, फिर आचार्य कुल की निष्ठाएँ क्या हैं, फिर आचार्य कुल का कार्य क्षेत्र क्या है। इन विषयों पर हम बारी-बारी से आपके सामने अपनी बात रखेंगे और अपेक्षा करेंगे कि आप सब ध्यान से आचार्य कुल के संदर्भ में मेरी जो बातें हो रही हैं उन पर आप अपना ध्यान केंद्रित करेंगे। सबसे पहले आचार्य कुल के इतिहास के बारे में हम बात करेंगे। आचार्य कुल का इतिहास वास्तव में जिन दिनों विनोबा भावे जी भूदान यात्रा पर थे, जिन दिनों विनोबा जी भूदान यात्रा पर थे उन्हीं दिनों की बात है। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ, वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ, जगह है बिहार में पूसा रोड। ये पूसा रोड समस्तीपुर जिले के पास होता है, मिथिलांचल का एक इलाका है। इस पूसा रोड समस्तीपुर के पास विनोबा जी वहाँ कर्पूरी ठाकुर जी से मिलते हैं। कर्पूरी ठाकुर उस समय बिहार के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, शिक्षा मंत्री हुआ करते थे और उस समय कर्पूरी ठाकुर जी ने विनोबा जी से मुलाकात करके अपनी बात कही कि इन दिनों शिक्षा का और देश में अन्य समस्याओं का जो एक विषम परिस्थिति की जो एक अवस्था बनती जा रही है, क्या आप अपना समय इसमें दे सकते हैं? क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपके सानिध्य में विद्वानों की एक विद्वत संगोष्ठी हो और आप उसको अपना आशीर्वचन दें। विनोबा जी ने सोचा कि विद्वानों की सभा होगी तो मैं क्यों नहीं अपनी बात करूँगा, और विनोबा जी ने हाँ कर दी। तो साथियों, आचार्य कुल के संदर्भ में पहली बार बिहार में विनोबा जी की मुलाकात बिहार के तमाम यूनिवर्सिटी के प्रति प्रतिकुलपति, उपकुलपति, विभागाध्यक्ष और न जाने जितने भी स्तर के प्राध्यापक गण हैं, उन सबको लेकर एक बड़ी संगीति हुई। इस संगीति में विनोबा जी ने आचार्य कुल के बारे में अपना मंतव्य रखा। उन्होंने कहा कि आचार्य कुल से ही इनका समाधान संभव है। लेकिन उस समय आचार्य कुल की बात नहीं हुई थी। उस समय विद्वानों के साथ चर्चाएँ हुई, काफी बातें हुई। विनोबा जी ने सभी शिक्षकों के सामने ये बात रखी कि शिक्षकों को अपने मूल स्वरूप को पहचानना चाहिए। शिक्षक जब तक नौकरी करते हैं, शिक्षक जब तक अपने आप को स्वतंत्र या मुक्त अनुभव नहीं करते हैं, तब तक आचार्य कुल के लिए या शिक्षकों के द्वारा देश की समस्या के प्रति योगदान देना बड़ा कठिन हो सकता है। सड़सठ में बातचीत हुई और विनोबा जी पूसा रोड से आगे चल करके मुंगेर आए। मुंगेर से वो भागलपुर कहलगांव पहुंचे। 8 मार्च 1968 को विनोबा जी ने अचानक कहा कि चलो शिक्षकों के लिए एक संघ हम तैयार करते हैं, एक संगठन तैयार करते हैं और उसका नाम रहेगा आचार्य कुल। और इस तरह 8 मार्च 1968 को भागलपुर जिले के कहलगांव नामक कस्बे में आचार्य कुल की नींव पड़ी। कहलगांव उस समय के प्राचीन ऋषि कहोल ऋषि के नाम पर कहलगांव बसा हुआ है और इसी कहलगांव में आचार्य कुल की स्थापना होती है।
आचार्य कुल की स्थापना के संदर्भ में अब बात आती है कि आचार्य कुल करेगा क्या, क्या करना है आचार्य कुल को। साथियों, सबसे बड़ी बात यह है कि शिक्षक जो समाज के सबसे ज्यादा जिम्मेदार व्यक्ति हैं, उनको अपनी अहमियत समझने के लिए विनोबा जी ने साफ किया कि आपको दलगत राजनीति से और सत्ता की राजनीति से आपको अलग होना चाहिए, तभी आप देश के लिए, समाज के लिए कुछ कर सकेंगे, उनके लिए आप ज्यादा उपयोगी हो सकेंगे। अब शिक्षकों के बीच यह बात आती है कि क्या हमें वोट नहीं डालना, तो विनोबा जी उसके लिए मना नहीं करते। विनोबा जी कहते हैं कि आपको वोट भी डालना है, आपको राजनीति में रहने का भी है, लेकिन सब अधिकार रखते हुए आपको उसका निरपेक्ष भाव से, तटस्थ भाव से उसका बहिष्कार करना है, क्योंकि आप जिन चीजों को चाहते हैं कि हम दूर करें, आप उसमें शामिल होकर उसको दूर नहीं कर सकते। उदाहरण के लिए, यदि हम किसी पेड़ को काटना चाहते हैं तो पेड़ को काटने के लिए हम पेड़ पर चढ़कर पेड़ को नहीं काट सकते। पेड़ को काटने के लिए हमें पेड़ से बाहर होना पड़ता है, तभी हम पेड़ पर प्रहार कर सकते हैं। इसी तरह वर्तमान समय में हमने देखा कि जो धर्म या मजहब की जो बातें हैं, शुरू में तो लोगों को आकर्षित करती है, जोड़ने का काम करती है, लेकिन बाद में तेरा मेरा करके और वो कारगर साबित नहीं होती है। देश दुनिया में सबसे ज्यादा अगर कोई लड़ाई हुई है, युद्ध हुआ है, तो धर्म के नाम पर ही हुआ है। दूसरे नंबर पर आती है बात राजनीति की। ये राजनीति कभी भी देश का भला नहीं कर सकती, राजनीति कभी भी देश को एक नहीं कर सकती। आपको एक छोटी सी कहानी विनोबा जी ने जो कही है राजनीति को समझने के लिए, आचार्यों के लिए, उनके लिए रख रहा हूं। हमारे देश में सदियों से नदियां अपना मीठा जल लेकर बहती रही हैं, समाज की सेवा करती रही हैं। एक बार जितनी नदियां हैं वो सब आपस में मिलकर के बातचीत करती हैं। उनके बातचीत का मुख्य उद्देश्य यही होता है कि हम नदियां हैं, हमारा जल कितना मीठा है, हम समाज के कितने अच्छे काम आते हैं, किंतु हमारा जो बड़ा भाई है समुद्र अथवा सागर अथवा सिंधु, उसका जल खारा है, वह जनता के काम का नहीं है, वो समाज के लिए उपयोगी नहीं है। तो क्यों नहीं हम सभी बहनें मिलकर समुद्र के पानी को मीठा करें ताकि वह सबके लिए समान उपयोगी हो सके। जैसे मेरा जल है, वैसे ही हमारे बड़े भाई समुद्र का भी जल लोगों के काम के लिए हो जाए। और बंधुओं, उस जमाने से लेकर आज तक नदियाँ अपना मीठा जल ले लेकर ले लेकर समुद्र में डालती हैं, चाहे वो गंगा के रूप में हो, चाहे वो कावेरी के रूप में हो, चाहे वो जमुना के रूप में हो, चाहे वो गोदावरी के रूप में हो। नदियाँ अपना मीठा जल समुद्र में डालती हैं, लेकिन आज तक समुद्र मीठा नहीं हुआ। समुद्र का पानी जैसा कल था वैसा ही आज भी है। यह एक छोटी सी बात आपके सामने यह बता रही है कि किस तरह पार्टी से, पॉलिटिक्स से हम देश को एक नहीं कर सकते, क्योंकि पार्टी शब्द में अगर हम देखें, उसकी व्युत्पत्ति करें तो P A R T part, और इसमें वाई लगा दिया तो हो गया पार्टी। पार्ट शब्द का अर्थ होता है टुकड़े करना, भेद करना, अलग करना, विभाग करना। तो जो विभेद करने वाला है, विभाग करने वाला है, टुकड़े करने वाला है, उस शब्द से बनी हुई पार्टी और पार्टी सिस्टम से बनी हुई सरकार क्या जनता को, समाज को, देश को एक कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। इसलिए विनोबा जी ने जब आचार्य कुल की घोषणा की तो उन्होंने इसके उद्देश्य में रखा कि जो भी आचार्य कुल के सदस्य बनेंगे वे सब दलगत राजनीति से अपने को ऊपर रखेंगे, दलगत राजनीति में हिस्सा नहीं लेंगे, वो मताधिकार का भी प्रयोग नहीं करेंगे, क्योंकि मताधिकार का प्रयोग करने का अर्थ है कि आप जिस पक्ष को आप वोट डालते हैं आप उसके पक्ष में हैं, फिर आप उसकी निंदा नहीं कर सकते क्योंकि आपने उसको दिया है। दूसरी बात मताधिकार के संदर्भ में मैं आपको बता दूं कि मत एक ऐसी चीज है जो किसी को दी नहीं जा सकती, किसी को नहीं दी जा सकती। इस देश की जनता समझदार है, वो समझेगी इस बात को कि जब एक घर में भाई भाई के मत आपस में नहीं मिलते, बहन के मत आपस में नहीं मिलते, भाई भा, भाई और बहन के मत आपस में नहीं मिलते, पड़ोसियों के मत आपस में नहीं मिलते, बाप और बेटे के मत आपस में नहीं मिलते, तो दुनिया में जिसे हम जानते नहीं, जिसे पहचानते नहीं, उसका और मेरा मत कैसे मिल सकता है? और फिर हम मत देकर पांच साल तक निश्चिंत बैठ जाएं, ये संभव ही नहीं है।
इतिहास की बात में आपको छोटी सी बात बता दूँ कि जब 1952 में, उन्नीस सौ बावन में जब पहली बार आम चुनाव हुआ हिंदुस्तान का, तो जवाहरलाल नेहरू ने कहा विनोबा जी से कि बाबा, आपका वोट तो मुझे ही मिलेगा, आप तो अपना कीमती मत मुझे ही देंगे। विनोबा जी का जवाहरलाल जी के साथ बहुत अच्छी दोस्ती थी। विनोबा जी ने हंसते हुए कहा, पंडित जी, आपके लिए जान दे सकता हूं, लेकिन मत नहीं दूंगा। हम मत की कीमत ही नहीं समझते, हम मत का मूल्य ही नहीं समझते। ऐसा लगता है कि जैसे बस अंगूठा दबा दिया और काम हो गया। मत एक ऐसी चीज है जो सबको दी नहीं जा सकती। पहले तो मत मिलने चाहिए, मत मिलने के बाद भरोसा होना चाहिए, फिर मतदान होना चाहिए। सिर्फ मतदान देने से आप अपने पॉलिटिकल राज या फिर राजनीतिक अधिकारों की रक्षा नहीं कर सकते। और भी बातें हैं, क्योंकि यह जो सिस्टम है बहुमत पर आधारित, ये विनोबा जी को बिल्कुल भी मान्य नहीं है, क्योंकि बहुमत का शासन कभी होता ही नहीं, शासन हमेशा अल्पमत का ही रहता है। अगर सौ लोग हैं, अगर दो पार्टियां हों तो पचास-पचास मत आने से बहुमत नहीं होता, लेकिन एक मत अगर दाएं से बाएं खिसक जाता है तो एक पार्टी को बहुमत मिल जाता है और बाकी पार्टी अल्पमत में आ जाती है। यह कैसा तंत्र है, यह कैसी पद्धति है? तो इस तंत्र, इस पद्धति, इसके खिलाफ अगर हम जागरूक होना चाहते हैं, अगर हम दुनिया को जगाना चाहते हैं, तो हमें सबसे पहले इस तंत्र के बारे में जनता को समझाना चाहिए, बताना चाहिए, और कुछ कहने और बताने से पहले हमें उस पर अपना अमल करना चाहिए, हमें उस पर अपना विचार रखना चाहिए, अपने आप को खंगाल लेना चाहिए। तो इस तरह कुछ चीजें ऐसी बनी जिसके आधार पर एक उद्देश्य तय हुआ, और वह उद्देश्य यही था कि वयम, वयम राष्ट्रे जागृयाम पुरोहिताः, हमको पूरे राष्ट्र में जन जागृति लाने की जरूरत है, और जब तक हम जन जागृति नहीं ला सकते, पूरी जनता को नहीं जगा सकते, तब तक हम कुछ कर नहीं सकते। इसलिए असली बात यही है कि आचार्य कुल में जो भी निष्ठाएँ हैं, उन निष्ठाओं में सबसे महत्वपूर्ण निष्ठा है कि हम किसी राजनीतिक दल के लिए न काम करेंगे, न अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। हम सर्वथा निष्पक्ष होंगे, निर्वैर होंगे और निर्भय होकर अपना कार्य करेंगे।
इनकी बहन है रहती है भागलपुर में।
हमको लोभ, मोह, काम, क्रोध कुछ भी हमको छुएगा नहीं, कुछ भी हमको प्रभावित नहीं करेगा। तो इस तरह से आचार्य कुल की कुछ बातें बनती हैं, नहीं बनती है ऐसा नहीं, लेकिन दुर्भाग्य से ऐसा हुआ कि जो आचार्य कुल उन्नीस सौ अड़सठ में तैयार हुए, वह इन दिनों फलक पर साफ साफ दिखता नहीं।
वगैरह करवाना पड़ेगा।
कारण क्या है? इस कारण के पीछे अगर हम जाएं तो हम देखेंगे कि वास्तव में जो आचार्य हैं उन्होंने अपनी भूमिका गौण कर दी है। मैं आपसे साफ साफ कहना चाहता हूं कि क्या शिक्षकों का कार्य इतना ही है कि वो सिलेबस पूरा कर दे और उनका काम हो गया, बच्चों की परीक्षाएं ले लें और उनका काम पूरा हो गया, उन्हें रिजल्ट दे करके पास आउट करते हैं और उनका काम पूरा हो गया? नहीं हुआ। सिर्फ पढ़ा देने से, सिर्फ परीक्षा पास करा देने से शिक्षकों का कार्य पूरा नहीं होता है। शिक्षकों का कार्य है कि आप गांव में जाएं, आप जनता के बीच जाएं, आप जनता के सुख दुख के भागीदार बने और जनता के साथ आपका सीधा सीधा संबंध हो। ये शिक्षकों का कार्य होता है। अगर शिक्षक नहीं होते तो दुनिया में क्रांति कैसे होती? जो इतिहास के प्राध्यापक हैं वो जानते हैं कि शिक्षकों की वजह से ही पहली क्रांति फ्रांस की जो राज्य क्रांति हुई वो शिक्षकों की वजह से हुई। कहीं भी दुनिया भर में जो क्रांति होती है वो बुद्धिजीवी लोग ही पूरा करते हैं। आज स्थिति बदल गई है। हम कहते जरूर हैं सा विद्या या विमुक्त, विद्या वह है जो मुक्ति प्रदान करती है, लेकिन यहाँ जो विद्या रूपी शिक्षा है वो खुद ही बंद है। सरकार तय करती है कि घंटी कौन सी बनेगी, सब्जेक्ट कौन से होंगे, सिलेबस क्या बनेगा, कितना पढ़ाना है, कितना नहीं पढ़ाना है, छुट्टियां कब दी जाएंगी, कब नहीं दी जाएंगी, जो क्लासेस हैं उसके पीरियड कितने मिनट के होंगे, सब सरकार तय करती है। तो जब सरकार ही सब कुछ तय करेगी तो फिर शिक्षक के हाथ में क्या रह जाता है? इसलिए शिक्षकों के लिए यह दोहरी ज़िम्मेदारी है कि वह समझे अपनी भूमिका को कि सिर्फ़ पढ़ा देने से काम नहीं होता है। अभी इन दिनों दो तरह के भारत का निर्माण हुआ है। एक भारत वह है जिसको हम कहते हैं कि यह गाँव में रहता है, ये अनपढ़ है, ये लेमैन है, ये किसानी करता है, ये गाय पालता है। एक भारत वह है। और एक दूसरा भारत है जिसने बीए पास किया है, एमबीबीएस पास किया है, डॉक्टरी पास की है, वकालत पास किया है, बीएड किया है, एमएड किया है, पीएचडी की है और शहरों में जाकर बस गया है। तो पढ़े लिखे लोगों का शहर में बसा हुआ भारत एक भारत है और गाँव का भारत दूसरा भारत है। अगर आचार्य कुल अपनी भूमिका समझेगा तो ये दो भारत की जगह एक भारत के निर्माण की ओर वो अपना ध्यान केंद्रित करेगा। आचार्य कुल का मुख्य कार्य लोक शक्ति का निर्माण करना है, अर्थात ग्राम शक्ति का निर्माण करना है। और ये ग्राम शक्ति कैसे बनेगी? ये ग्राम शक्ति बनेगी पॉलिटिक्स को तोड़ने से, राजनीति को तोड़ने से। राजनीति का काम ही है आपको तोड़ना। कैसे तोड़ेगा वो आपको? आपको धर्म के नाम पर तोड़ेगा, आपको जाति के नाम पर तोड़ेगा, आपको मजहब के नाम पर तोड़ेगा, आपको ऊंच और नीच के नाम पर तोड़ेगा, आपको वर्ग के नाम पर तोड़ेगा। आपको तोड़ने का ही काम करेगा ये, इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं करेगा राजनीति। इसलिए इस राजनीति को जो तोड़ने वाला है आपको उसका जवाब देना चाहिए और आपको किसानों के साथ मिलना चाहिए। जब तक आप किसान से नहीं मिलेंगे तब तक बात नहीं बनेगी। इसलिए किसान की शक्ति बढ़ाने के लिए हमें आचार्य कुल को तैयार करना चाहिए। एक और बात आचार्य कुल के बारे में मैं आपको कहना चाहूंगा, और वो बात ये होगी कि एक समय था, महाभारत का काल था, एक समय था जो रामायण का काल था, तो हमने क्या देखा? हमने यही देखा कि त्रेता युग में भगवान राम होते हैं, दशरथ होते हैं और उनके एक कुलगुरु होते हैं वशिष्ठ। राजा तो राम है, राजा दशरथ है, लेकिन उनका मार्गदर्शन वशिष्ठ करते हैं। इसी तरह से जब हम द्वापर काल में आते हैं और जब हम महाभारत को देखते हैं तो हम पाते हैं कि वहां एक कुलगुरु हैं कृपाचार्य। ठीक है कि पांडु राजा हैं, ये ठीक है कि धृतराष्ट्र राजा हैं, ये ठीक है कि वहां महातपस्वी भीष्म पितामह भी हैं, महानीतिकार विदुर भी हैं, लेकिन सत्ता के संचालन में कृपाचार्य की जो मार्गदर्शन की भूमिका है उसको हम भुला नहीं सकते। तो जिस तरह एक कुलगुरु होते हैं और वो कुलगुरु आचार्य राज्य को, सत्ता को निष्पक्ष भाव से, तटस्थ भाव से निर्देशित करते हैं, ऐसे ही इस आज के लोकतंत्र में एक ऐसा ही आचार्यों का एक समूह हो जो देश को, समाज को और शासन की नीति को अपना अभिमत प्रदान करे और उसको बताए कि क्या सही है और क्या गलत है। दुर्भाग्य से आज आचार्य कुल अपनी भूमिका से पीछे आ रहा है, वह आगे नहीं बढ़ पा रहा है। वह भी उन्हीं लोगों की तरह हो गया जैसे दुनिया में अनेक प्रकार के प्रेशर ग्रुप बने हुए हैं। हमें इन प्रेशर ग्रुप से अपने को अलग करना है। हम आचार्य हैं, आचार्य इन बातों से घबराता नहीं। वह तो उस सोने की तरह है जो आग में जितना ज्यादा तपता है उतना ज्यादा वह चमकदार होता है। इसलिए हमको आचार्य कुल के संदर्भ में यह बात जान लेनी चाहिए कि वास्तव में आचार्य कुल का काम क्या है। एक बात और आपके सामने रखनी है और वो ये है कि आचार्य कुल मतलब क्या। आचार्य शब्द का अर्थ चर, आचार्य में चर मतलब चरना, अर्थात चलते रहना। तो चाहे वो आचार्य हो या प्राचार्य हो या प्रचार हो या संचार हो, हर जगह चरने की बात है, चलने की बात है, आचरण की बात है। तो यह जो आचरण है, यह जो व्यवहार है, यह सब आचार्य के अंतर्गत आना चाहिए। तो आचार्य की बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि शासन के पास जो ताकत है वह और आचार्य के पास जो ताकत है वह, दोनों में फर्क है। सरकार के पास अथवा राज्य के पास सत्ता है, शासन है, लेकिन आचार्य के पास क्या है? आचार्य के पास उसका अनुशासन है। आचार्य अनुशासन से काम करता है, वह शासन से काम नहीं करता। आप देखें कि चाहे वो श्री कृष्ण हो जो सांदीपनि के आश्रम में जाते हैं, या वो राम हो जो वशिष्ठ और विश्व विश्वामित्र के आश्रम में जाते हैं, वह बात उन्हीं की मानते हैं, उन्हीं का अनुशासन चलता है, उनके अनुशासन के अनुसार ही राम और कृष्ण आगे बढ़ते हैं। तो आचार्य लोग अनुशासन देंगे। अनुशासन कभी भी हिंसात्मक नहीं होता। अनुशासन कभी भी बोर नहीं करता। अनुशासन कभी भी भार नहीं होता। अनुशासन एक मिसाल होता है, एक दृष्टांत होता है और यह हम सब के सामने अपनी कुर्बानी देकर के सामने रखी जाती है, की जाती है। हम लोगों ने आरुणी नामक एक कहानी पढ़ी थी। एक ऐसा अनुशासन कि मेर से पानी भाग रहा है, वो रुक नहीं रहा है, आरुणी वहाँ लेट जाता है। ऐसा अनुशासन। हमने कर्ण की बात देखी कि गुरुजी सोए हुए हैं, उनकी नींद खराब न हो, वह असह्य पीड़ा तकलीफ़ को सहता है, वह घाव को बर्दाश्त करता है। तो यह जो अनुशासन है, वह अनुशासन ही वास्तव में समाज का निर्माण करने में सक्षम है, शासन नहीं, क्योंकि शासन में हिंसा होती है, शासन में शोषण होता है। शोषण और हिंसा, इसके आधार पर आदमी कभी अपने को आगे बढ़ा नहीं सकता, उसका कभी विकास हो नहीं सकता। एक छोटी सी बात आपको बता दूँ कि शासन में मंत्री होते हैं। मंत्री किसको कहते हैं? मंत्र से मंत्री, जो पढ़ेगा, अध्ययन करेगा और मनन करेगा तो मंत्री होगा। ये राजनीति वाले जो मंत्री हैं, ये कभी पढ़ते ही नहीं, कभी अध्ययन नहीं करते, कभी स्वाध्याय नहीं करते। तो जो अध्ययन ही नहीं करेगा, स्वाध्याय ही नहीं करेगा, तो मनन क्या करेगा, वो चिंतन क्या करेगा? और जो चिंतन ही नहीं करेगा, जो मनन ही नहीं करेगा, वो कैसा मंत्री होगा? आप खुद ही सोच लें। तो नतीजा ये होगा कि लाठी और बंदूक के सहारे आप अपने देश में जिएँगे और जीते रहना पड़ेगा। आप आराम से, आनंद से आप रह नहीं सकते। आपको एक बात और बताने की मैं कोशिश करूँगा, और वो ये है कि प्रारंभ में जब मुगलों का शासन था हमारे देश में, उस समय गाँव सुरक्षित था, गाँव को कोई तकलीफ नहीं थी, सारा गाँव अपना सारा काम खुद ही करता था, चाहे वो लुहार का काम हो, चाहे वो सुतार का काम हो, चाहे वो चर्मकार का काम हो, चाहे वो धोबी का काम हो, चाहे वो नाई का काम हो, सारा गाँव मिल करके अपना काम करता था और अपने काम की जरूरत की चीजें खुद ही तैयार करता था। वह कभी किसी पर भरोसा नहीं करता, किसी पर डेवलप नहीं रह, वो निर्भर नहीं रहता, डिपेंडेंट नहीं रहता। गाँव आत्मनिर्भर हुआ करता था। इसीलिए दिल्ली गुलाम हो सकती थी, किंतु गाँव गुलाम नहीं था, गाँव आजाद था।
आगे चल करके मुगलों के बाद हमारे देश में अंग्रेज़ों का आगमन हुआ। अंग्रेज़ों ने क्या किया? गाँव की व्यवस्था को तोड़ा। जो गाँव में पंचायत थी उसको नष्ट किया। जो गाँव में कलाएँ थी उस, उन कलाओं को नष्ट किया। और नतीजा हुआ कि दिल्ली तो गुलाम हुई ही, गाँव भी गुलाम हो गया। अब 15 अगस्त उन्नीस को देश जब आज़ाद हुआ हमारा तो उस आज़ादी के बाद विनोबा क्या चाहते थे? गांधी जी क्या चाहते थे? जयप्रकाश नारायण क्या चाहते थे? दादा धर्माधिकारी की क्या चिंता थी? काका कालेलकर की क्या चिंता थी? एक ऐसा भारत बनना जिसमें देश भी आज़ाद रहे और देश का गाँव भी आज़ाद हो। यह कार्य आचार्य कुल को करना है। विनोबा जी अपना माथा पीट लेते हैं। जब वो कहते हैं, पुणे की आबादी इतने करोड़ है, मुंबई की आबादी इतने करोड़ है, दिल्ली की आबादी इतने करोड़ है तो जब दिल्ली और बंबई में अगर आचार्य कुल जाएगा तो क्या करेगा? दिल्ली और मुंबई की तो खुद ही करोड़ों लोगों की अपनी समस्या है, वो आचार्य कुल की बात क्या सुनेगा? इसलिए आचार्य कुल को अगर खड़ा करना है तो आचार्य कुल के साथियों को गाँव में जाना होगा, गाँव में इकाई खड़ी करनी होगी, गाँव से प्यार करना होगा, गाँव को खड़ा करना होगा, गाँव में एक कोष बनाना पड़ेगा, गाँव में एक ग्राम सभा करनी पड़ेगी, गाँव के ग्राम सभा के साथ साथ गाँव की एक समिति बनानी पड़ेगी, और ये सब काम आचार्य को करना चाहिए। अगर आचार्य इन कामों को नहीं करता तो फिर वो करता क्या है, वो क्या करेगा? एक बार विनोबा जी यहीं पास में गोड्डा, झारखंड का एक जिला है गोड्डा, जहाँ से हमारे सांसद हैं दुबे जी, तो गोड्डा आए विनोबा जी। शिक्षकों का एक जत्था गया विनोबा जी से मिलने के लिए। विनोबा जी ने पूछा क्या करते हो? तो उसने कहा शिक्षक हूँ। विनोबा जी ने फिर पूछा अरे शिक्षक तो हो, करते क्या हो? तो उसने कहा ना शिक्षक हूँ। तो विनोबा जी ने कहा अरे तुम शिक्षक हो ये तो मैं समझ रहा हूँ, लेकिन तुम करते क्या हो? तब उसने कहा मैं पढ़ाता हूँ। तो विनोबा जी ने क्या पढ़ाते हो? तब कुछ लोगों ने कहा कि कुछ उत्पादन करते हो, कुछ हाथ से करते हो, कुछ शरीर श्रम से कुछ करते हो, जो तुम भोग करते हो उन भोग करने की चीजों में से तुम क्या पैदा करते हो? अगर कुछ नहीं करते हो तो तुम कुछ नहीं हो। शिक्षक होना कोई बात नहीं, एडवोकेट होना कोई बात नहीं, डॉक्टर होना भी कोई बात नहीं। आप जो चीजें अपने जीवन में उपयोग में लाते हैं उसमें से कितना आप पैदा करते हैं, आप उसमें क्या करते हैं?
मित्रों, श्रम की बड़ी महिमा है। एकादश व्रत में गांधी जी ने अहिंसा सत्य के साथ श्रम की बात कही, लेकिन श्रम का अर्थ यह नहीं कि कुछ कर लिया। विनोबा जी एक डिग्री आगे बढ़कर कहते हैं कि श्रम सिर्फ़ श्रम नहीं, श्रम निष्ठा, अर्थात श्रम में हमारी निष्ठा होनी चाहिए, अर्थात मन से, मनोयोग से, योग पूर्वक, कर्म योग जिसको कहते हैं, उस तरह से श्रम करना चाहिए। बिना श्रम के हम अगर कुछ खाते हैं तो हम चोरी करते हैं, हम चोर हैं, और अगर हम श्रम करके कुछ करते हैं तो हम कुछ करते हैं। तो आचार्य कुल को इन सब बातों की बहुत सूक्ष्म सूक्ष्मता से ध्यान रखने की ज़रूरत है। इन दिनों ऐसा लगता है कि ये गाँव शहर के उपनिवेश बन गए और शहर जो है वो मेट्रोपॉलिटन सिटी के उपनिवेश बन गए और सब के सब गुलामी को ढोते जा रहे हैं, गुलामी को ढोते जा रहे हैं। आचार्य कुल इसके लिए नहीं था, आचार्य कुल जागृति लाने के लिए था। पहले खुद में जागृति आएगी, फिर सब में जागृति आएगी। एक छोटी सी बात आपके सामने रख दूँ। ये जो प्रार्थना हम करते हैं, सिख प्रार्थना, सिख प्रार्थना में है एक ओंकार सतनाम कर्ता पुरख निर्भव निर्वैर। ये जो निर्भय और निर्वैर करने वाली जो बात है, विनोबा जी ने जो लिया, उसको रखा गया है एकादश व्रत में। तो हमको देखना यह है कि वास्तव में जो गाँव था वह गाँव फिर कैसे बसे, वह गाँव फिर कैसे बने, वह गाँव फिर कैसे अपने पैरों पर खड़ा हो, ये गाँव क्यों शहर की ओर देखता है। विनोबा जी तो साफ साफ कहते थे कि जब तक गाँव में विश्वविद्यालय नहीं होगा तब तक भारत क्या आगे बढ़ेगा, भारत का कोई विकास नहीं होगा। और सच्ची बात तो ये है कि आज अगर देश में कहीं कोई कमी है, लोग कहते हैं नए साइंटिस्ट नहीं बन रहे, नया कुछ नहीं निकल रहा। एक 1911 में एक नोबेल पुरस्कार आया साहित्य का, उसके बाद कोई नोबेल पुरस्कार नहीं आया साहित्य का। उन्नीस सौ तेईस, उन्नीस सौ इकतीस बत्तीस में एक नोबेल पुरस्कार आया साइंस का, उसके बाद हमारे पास कोई नोबेल पुरस्कार नहीं। आखिर लोग करते क्या हैं, क्या पढ़ते हैं, क्या पढ़ाते हैं? तो सच्ची बात यही है कि हमें गाँव में जो लोग हैं और गाँव के लोगों का जो गाँव के लोगों के पास जो उनका हुनर है गाँव में, हमको उनके हुनर के साथ मिल करके अपने डिग्री को, अपने ज्ञान को बढ़ाना चाहिए और गाँव के लोगों से सीखना चाहिए, तब जाकर हम कुछ कर सकेंगे, देश का उत्थान हो सकेगा।
कभी मौका मिले तो सेवाग्राम आश्रम जाकर देखिए, और वहां जो बापू की जो कुटी है, तो जो सबसे पहली कुटी है उसका नाम है आदि निवास। आदि निवास के संदर्भ में बड़ी रोचक घटना है। गांधी जी ने कहा जमनालाल बजाज जी को कि बजाज साहब, मेरे लिए जो कुटिया बनेगी आप उसमें ध्यान रखेंगे कि जो मटेरियल लगेगा इसमें वह गांव का होना चाहिए, शहर से नहीं आना चाहिए कोई भी मटेरियल, गांव का होना चाहिए। अगर गांव में नहीं मिले, सेवाग्राम जो बस्ती है, जो गांव है, वहीं की चीज होनी चाहिए। अगर वो वहां नहीं मिलता तो पांच सात किलोमीटर की दूर में जो गांव है वहां से होना चाहिए, लेकिन मटेरियल स्थानीय होना चाहिए। दूसरा उन्होंने कहा कि कला जो बनाने वाले मिस्त्री हैं वो कहीं से कोई इंजीनियर या कोई ओवरसियर या कोई कॉन्ट्रैक्टर नहीं आएगा, गांव के ही लोग होंगे और वे ही बनाएंगे हमारी कुटिया, उन्हीं के हाथों से बनेगा। और तीसरा कहा था कि ध्यान रखना, सौ रुपये से ज्यादा का बजट नहीं होना चाहिए। कभी मौका लगे तो जाकर देखिए कि किस तरह से गांधी या विनोबा गांव की बात करते हैं, आत्मनिर्भरता की बात करते हैं, वो कैसे आचार्य हैं और हम कैसे आचार्य हैं। मुझे अच्छी तरह से याद है कि जब हमने पढ़ा कि जॉर्ज वाशिंगटन को कहीं किसी मीटिंग में जाना था, रास्ते में कोई सुअर कीचड़ में फंस गया था। जॉर्ज वाशिंगटन ने पहले उस सुअर को बाहर निकाला और फिर देर न हो तो उसी कपड़े में आगे बढ़ गए। लोगों ने कहा कि सर आप इस तरह के कपड़े में, तो उन्होंने कहा कि हाँ, एक सुअर कीचड़ में फंसा था, उसको बचाने की वजह से मेरे कपड़े कुछ गंदे हो गए हैं। आज हम एक ऐसे आचार्य हैं जिनको बहुत कुछ चाहिए, क्रीच वाला कपड़ा चाहिए, महंगा कपड़ा चाहिए, सुख साधन भोग संभोग सब कुछ चाहिए, और हम कहते हैं कि हम आचार्य हैं। कैसे आचार्य हैं आप? आप एक ऐसे आचार्य हैं जिन्होंने, जिसके देश की जनता भूखी है, प्यासी है, और आप अपने को मेंटेन करके रखते हैं। तो ऐसा आचार्य वास्तव में आचार्य नहीं कहलाने के लायक है। कुछ लोग आचार्य कुल को समझते हैं कि ये कोई कुर्सी है, कोई पार्टी है और इससे हमारी इज्जत, हमारी शोहरत बढ़ेगी। ये इज्जत और शोहरत बढ़ाने वाली आचार्य कुल नहीं है। आचार्य कुल वास्तव में हमें हमारे दायित्वों का बोध कराने के लिए है, हमें शासन करने के लिए और सुख करने के लिए आचार्य कुल नहीं है। जो लोग समझेंगे इस बात को वे ही आचार्य कुल में आएंगे और उन्हीं आचार्यों से ये देश बचेगा।
बहुत छोटी सी बात है। एक गुरुदेव हुए और उनका नाम है रामकृष्ण देव। उन्होंने सैकड़ों लोगों को शिक्षा दी, सैकड़ों लोगों को उन्होंने अपना शिष्य बनाया। उसमें एक निकले नरेंद्र, जिसको दुनिया कहती है स्वामी विवेकानंद। तो जिस तरह रामकृष्ण परमहंस एक विवेकानंद के जैसा एक युवा आचार्य तैयार करते हैं, क्या हम में से कोई आचार्य या कोई आचार्य कुल के सदस्य इस तरह के किसी व्यक्ति को तैयार कर पा रहे हैं? हम क्या पढ़ा रहे हैं, किसको पढ़ा रहे हैं? तो सच्ची बात यही है कि आचार्य कुल को अपने गिरेबान में झांक कर देखना है ताकि संत विनोबा की आत्मा मुस्कुरा सके। मैं आचार्य कुल के संदर्भ में जितनी बातें हैं वह एक दिन में कही नहीं जा सकती, किंतु संक्षेप में हमने आपके सामने आचार्य कुल के संदर्भ में एक बात रखी है और वह बात यही है कि आज देश में नेताओं की जरूरत नहीं है। आज देश में नेताओं की जरूरत नहीं है, आज देश को एक आचार्य की जरूरत है। आचार्य नहीं है देश में, प्रोफेसर हैं, शिक्षक हैं, प्राध्यापक हैं, पीएचडी होल्डर हैं, लेकिन एक आचार्य नहीं है। एक ऐसा व्यक्ति जो गांव को अपनी मिट्टी का या अपने शहर को या अपने समाज को या अपने आप को या अपने विद्यालय को जैसा समझता है, जो उसकी भूमिका होनी चाहिए, उसके लिए क्या वो कुर्बान हो रहा है? तो साथियों, हम नेताओं की, राजनेताओं की हम फिक्र न करें, हम फिक्र करें एक ऐसे आचार्य को लाने की जो इस गांव को, इस गांव की सभ्यता को, संस्कृति को, सबको बचा सके। जो गाता है वो गांव, सभ्यता, संस्कृति, विरासत, इसको गांव ही गाता है, इसलिए गांव ही असली चीज है। और जो हरण करता है संस्कृति का, सभ्यता का, वो कहलाता है शहर। शहर, सभ्यता, संस्कृति, विरासत को हरने वाला शहर और गाने वाला गांव। तो हमें गांव को बचाने की जरूरत है, शहर को त्यागने की जरूरत है। ग्राम स्वराज्य या ग्राम शक्ति का उत्थान कैसे हो, यह आचार्य कुल के मूल में है। और इस आचार्य कुल के मूल के साथ ही हम आपके सामने बस संक्षेप में इतनी बात रख दें कि सर्वथा निर्भय, निर्वैर और निष्पक्ष व्यक्ति से ही यह कार्य हो सकेगा। और इसलिए विनोबा जी ने कहा कि हमें आचार्य कुल के रूप में ऐसे संतों की जरूरत है जो ब्रह्मचारी हों, ब्रह्मचारी न भी हों तो जिनका जीवन, जिनका जीवन का ध्येय उद्देश्य मनुष्य मात्र के कल्याण के लिए है, अपने कल्याण के लिए नहीं, देश हित को जो सबसे ऊपर रखता हो।
कथनी करने में अंतर आचार्य की परिभाषा नहीं होती है। मनसा वाचा कर्मणा जो अब रहते हैं वही वास्तव में आचार्य होते हैं। हमारे आज के इस टॉपिक का एक दूसरा पहलू है विनोबा भावे। आचार्य कुल के साथ विनोबा भावे। अब ये आचार्य कुल के साथ विनोबा भावे को हम जरा देखें, ये विनोबा भावे क्या है? तो मित्रों, विनोबा भावे के बारे में आपको बता दें कि जब विन्या, जो उनके बचपन का नाम है, विन्या जब छोटा था, आठ साल का, दस साल का था, तो छोटा बच्चा जिज्ञासु होता है। विन्या की माता का नाम था रुक्मिणी देवी। तो रुक्मिणी बाई अर्थात विनोबा की माँ, अर्थात विन्या की माँ। तो विनोबा अपनी माँ से पूछते हैं कि माँ, तुम जो इतना पूजा पाठ धर्म कर्म करती हो, बताओ क्या ऋषि मुनि पुराने जमाने में ही होते थे? क्या आज के जमाने में ऋषि मुनि नहीं मिलते हैं? तो विनोबा की माँ कहती है कि बेटा, ऋषि मुनि कल भी होते थे, ऋषि मुनि आज भी होते हैं। फर्क इतना ही है कि हम उनको पहचान नहीं पा रहे हैं। यही छोटा सा बच्चा, आठ दस साल का बालक, जो अपनी माँ से पूछता है, उसको क्या पता कि कल वही एक संत बनेगा, वही एक योगाचार्य बनेगा, वही इस देश का एक महान तपस्वी बनेगा, ऋषि बनेगा। आज वास्तव में विनोबा जी को समझने जानने की जरूरत है और बहुत जरूरत है। मुझे दुख है, तकलीफ है मुझे इस बात की कि आज आचार्य कुल के साथी गांधी विनोबा के अनुयायी आपस में कुर्सी के लिए तो लड़ते मरते हैं, अपने आप को अच्छा रखने के लिए तो सब कुछ करते हैं, लेकिन जिनकी पहुंच है, जो बड़े पदों पर हैं, उन्होंने कभी ये कोशिश नहीं की कि आचार्य विनोबा की कोई लेखनी, उनका कोई निबंध, उनकी कोई घटना, उनकी कोई प्रेरणा किताबों में जगह पा सके, ताकि बच्चे उसको पढ़ें और उस जैसा बनने की कोशिश करें। कहीं कोई तैयारी नहीं, कुछ नहीं। तीन दिन पहले चौदह तारीख को, चौदह नवंबर को हमारे यहाँ एक अखबार निकलती है, प्रभात खबर। चौदह नवंबर का दिन है, एक शब्द नहीं ऊपर के पृष्ठ में कहीं था लिखा हुआ नेहरू जी के बारे में या बाल दिवस के बारे में। कांग्रेस के एक दो नेताओं ने बाल दिवस की बात की और उन्होंने जयंती मनाई, वो एक सूचना जरूर आई, लेकिन अखबार की ओर से कुछ भी नहीं आया। कितनी दुखद बात है कि इस देश को लोग कहाँ ले जा रहे हैं, किधर जा रहे हैं। क्या ये मीडिया क्या सच में सत्ता की चेरी बन गई है, सत्ता की पूंछ बन गई है, उसकी दुम बनकर रह गई है? आचार्य कुल में न सिर्फ शिक्षक हैं बल्कि प्राध्यापक भी हैं, साहित्यकार भी हैं, कवि भी हैं और पत्रकार भी हैं। इन सब की भूमिका बनती है कि हम देश की अंतिम व्यक्ति की जो आवाज है, गांव की जो आवाज है, जो तटस्थता और निष्पक्षता की आवाज है, जो सच की आवाज है, उसको हम लोगों के सामने ले जाएं। तो इस दृष्टि से विनोबा जी के बारे में दो चार शब्द कुछ और कहने की जरूरत है। विनोबा जी का जन्म 11 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी, अठारह सौ पंचानवे ईस्वी को हुआ। ग्यारह सितंबर अठारह सौ पंचानवे और इनकी पुण्यतिथि है 15 नवंबर उन्नीस सौ बयासी। लगभग सतासी साल विनोबा जी जीवित रहे। विनोबा जी के दादाजी का नाम, क्योंकि विनोबा जी को जो संस्कार मिले हैं वह ज्यादातर संस्कार उनको अपने दादाजी से और उनकी अपनी माता से ही मिले हैं। जैसे बच्चे अपने दादा के पास ज्यादा रहते हैं तो विनोबा भी रहते थे। तो विनोबा जी के दादाजी का नाम था शंभू राव भावे। विनोबा जी के पिताजी का नाम था नरहरि भावे और विनोबा जी का नाम था विनायक नरहरि भावे। विनोबा जी का नाम विनायक था और इसी विनायक की वजह से विनोबा जी की माँ विनोबा को विन्या विन्या कहकर पुकारती थी। ये विन्या बचपन से ही, जैसे कहते हैं पूत के पांव पालने में दिखाई दे जाते हैं, कुछ ऐसा ही था कि विन्या अन्य लोगों से अलग था। विन्या के तीन भाई हैं, शिवाजी भावे, बालकोबा भावे और एक बहन थी उनकी। तो तीन भाई और एक बहन, बहन की भी शादी हुई, बाद में उसकी डेथ हो गई। और तीन भाई में विनोबा पहले ब्रह्मचारी बने, बाद में इनके दोनों भाई शिवाजी भावे और बालकोबा भावे, ये दोनों ही भाई ये भी बाद में ब्रह्मचारी हो गए, अखंड ब्रह्मचारी हो गए। और इस प्रकार नरहरि भावे का यहाँ पर सब कुछ समाप्त हो गया। विनोबा जी कहते हैं कि एक मीठे फल के बाद किसी और फल की न तो अपेक्षा होती है और न उसकी जरूरत रहती है। तो जिस खानदान में एक मीठा फल आ गया वहां और कौन से फल की आकांक्षा की जाए। तो विनोबा जी का एक ये छोटा सा वृतांत है कि दादाजी सन्यासी भाव के थे, सन्यासी थे और पिताजी उनके रंगकर्मी थे, बड़ौदा में काम करते थे। विनोबा जी की पढ़ाई लिखाई में अच्छी रुचि थी, अच्छे थे और सबसे बड़ी बात है कि उनको संस्कृत सीखने की बड़ी आकांक्षा थे और गणित उनका बहुत अच्छा था। लेकिन यही विनोबा जी बड़ौदा से इंटरमीडिएट की परीक्षा देने के लिए मुंबई जाने की बजाय काशी चले गए और काशी में उन्होंने संस्कृत सीखने के लिए वहीं रहना शुरू कर दिया। पिताजी ने कहा, अपनी स्त्री से, अर्थात विनोबा जी की माँ से, कि तुमने ही लड़के को बिगाड़ दिया है, दो चार दिन भूखा रहेगा फिर वो वापस आ जाएगा। उसकी माँ ने कहा, विनोबा जी की माँ ने कहा कि अब वो लौटकर कभी नहीं आएगा। सच्ची बात यही है कि विनोबा जी चौखट पार कर गए। आज बड़ी बड़ी बातें सभी करते हैं। विनोबा जी कहते हैं कि बड़ी बातों से देश नहीं बदलता, एक बार चौखट पार करके देखो, ये सबसे बड़ी बात होती है। लोगों से कुछ छूटता नहीं। हम सलाम करते हैं उस निवेदिता को जो स्वामी विवेकानंद के पीछे अपना घर, अपना मकान, अपना मजहब छोड़ करके आ गए। हम सलाम करते हैं उस मीरा बेन को, मिस स्लेड को, जो अपना गांव घर सब कुछ छोड़कर एक एडमिरल की बेटी होकर के भी गांधी के पास आकर बैठ गई। हम सलाम करते हैं सरला बहन को जो उत्तराखंड में जाकर बैठ गई। लेकिन हम में से कोई कुछ नहीं कर पा रहा। जहां त्याग की जरूरत है, जहां बलिदान की जरूरत है, जहां अपने सर्वस्व समर्पण की जरूरत है, हम वहां कुछ भी नहीं कर पा रहे। भले ही हम बड़े बड़े पदों पर निश्चित ही आसीन रहें, लेकिन हम कुछ कर नहीं पा रहे। तो विनोबा जी के बारे में इतनी बात मैंने आपके सामने रखी। अब जो बात विनोबा जी ने दी है दुनिया को, तो विनोबा जी का चित्र खींचिए। तो विनोबा जी का चित्र खींचने के लिए विनोबा जी का कोई वो दाढ़ी वाला चेहरा और वो आंख में पट्टी बंद, वो काला चश्मा और सिर पर हरे रंग की टोपी, ये चित्र नहीं है विनोबा का। विनोबा का चित्र कुछ खास है। आइए उस चित्र को जरा देखें। सबसे पहली बात तो ये है कि इस देश में शंकराचार्य का बड़ा महत्व रहा है और आदि गुरु शंकराचार्य जिन्होंने कहा था कि ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या। देखिए विनोबा जी क्या करते हैं। विनोबा जी कहते हैं कि वेद वेदांत गीता नाम, वेद वेदांत गीता नाम विनुना सार उद्धृत ब्रह्म सत्यम जगत स्फूर्ति जीवनम सत्य शोधनम। इस जीवन को, इस जगत को अगर बचाना है, संभालना है, तो हमें सत्य और अहिंसा का निरंतर संशोधन करते रहना है। विनोबा जी ने जगत मिथ्या को जगत स्फूर्ति कर दी। यह जो टैलेंट है, यह जो प्रतिभा है, ये विनोबा का चित्र है। ऐसे विनोबा विनोबा नहीं है। विनोबा ने जो चीजें दी हैं दुनिया को, उन चीजों में से एक दो चीज आपके सामने रखूंगा। जैसे उन्होंने कहा जय जगत। ये जय जगत कोई मामूली बात नहीं है। जिस देश में नेताजी सुभाष चंद्र बोस जैसे प्रखर नेता हुए, क्रांतिकारी हुए, वीर पैदा हुए, उन्होंने कहा था जय हिंद। और विनोबा जी आध्यात्म वाले ये कहते हैं कि अब जय हिंद से काम नहीं चलेगा, अब तो हमें जय जगत की ओर आगे बढ़ना है। ये जय जगत और जय हिंद के बीच में क्या है? मैं आपके सामने विनम्रता पूर्वक ये बताना चाहता हूँ कि विनोबा जी की एक छोटी सी उक्ति है, think globally act locally. Think globally act locally. आप विश्व का चिंतन करें और जहाँ रहते हैं वहाँ कार्य करें। तो आप आपस में जय हिंद ज़रूर करें, लेकिन उसके साथ ही आप अपने हृदय में, चिंतन में जय जगत को ही रखें, क्योंकि जय जगत एक ऐसी चीज़ है जिसमें पाकिस्तान और चीन, अमेरिका और रूस, ईरान और इराक, तेहरान और अफ़गानिस्तान सब एक होते हैं, सबकी जय, किसी की भी, किसी के भी प्रति कोई दुर्भावना नहीं, कोई मनमुटाव नहीं। तो ये है जय जगत। जय जगत के बारे में बहुत बड़ी बात है। हमने जब आचार्य कुल का गोल्डन जुबली कार्यक्रम बोध गया में किया बिहार में, तो हमने रखा था जय जगत, एक विषय ही रखा था कि जय जगत पर ही चर्चा होगी और जय जगत ही होना चाहिए। खैर, तो जय जगत विनोबा जी की सबसे बड़ी, आज की दुनिया को सबसे बड़ी चीज दी हुई है जय जगत। इसका सारांश समझने की जरूरत है, इसका भाव समझने की जरूरत है। दूसरी बात आपके सामने रखूँगा, विनोबा जी ने कहा कि लक्ष्य हमारा विश्व शांति। आप तो विश्व शांति के लोग ही हैं। भारत अगर विश्व शांति का लोग नहीं होता तो क्यों भारत को लोग विश्व गुरु का दर्जा देते? हम भी अगर अशांति फैलाएँ, हम भी अगर लोभ लालच करें तो हम क्यों, कैसे गुरु? तो लक्ष्य हमारा विश्व शांति और मंत्र हमारा जय जगत, तंत्र हमारा ग्राम स्वराज्य। ग्राम स्वराज्य के तंत्र से जय जगत का मंत्र लेकर हम विश्व में शांति की अवस्था बहाल कर सकते हैं। ये विनोबा जी की बहुत बड़ी then है और इसके आधार पर आप विनोबा जी की तस्वीर खींच सकते हैं कि वास्तव में विनोबा जी कैसे व्यक्ति थे। आगे आपको बता दूँ कि विनोबा जी ने, जैसे आदि गुरु शंकराचार्य ने चार धाम बनाए, द्वारिका में धाम बनाए, पुरी में धाम बनाए, केदारनाथ में धाम बनाए और कांची पीठ में, द्वारिका में धाम बनाए। तो जैसे चार धाम शंकराचार्य ने स्थापित किए, विनोबा जी ने छह आश्रम बनाए अपनी, जो छह आश्रम, और तमाम आचार्यों को और सर्वोदय मित्रों को इन आश्रमों में बारी बारी से जाना चाहिए और कुछ समय आश्रम का जीवन जीना चाहिए। ये छह आश्रम में एक आश्रम जो है वह है ब्रह्म विद्या मंदिर।
ब्रह्म विद्या मंदिर, ये उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में विनोबा जी ने तैयार किया। चूंकि ब्रह्म विद्या मंदिर पवनार नामक गांव में है, इसलिए लोग इसको पवनार आश्रम भी कहते हैं। यह धाम नदी के किनारे है, इसलिए पवनार आश्रम से निकलने वाली मैत्री पत्रिका का प्रकाशन धाम प्रकाशन के नाम से जाना जाता है। आगे आपको बता दूं कि ब्रह्म विद्या मंदिर के बाद ऐसे ब्रह्म विद्या मंदिर बनाया क्यों उन्होंने? ब्रह्म विद्या मंदिर उन्होंने इसलिए बनाया क्योंकि बहनें जब तक जागरूक नहीं होंगी तब तक इस देश को कोई बचा नहीं सकता। और बहनों को ब्रह्म विद्या अर्थात परमात्मा का ज्ञान, सर्वोच्च ज्ञान प्राप्त करने की निहायत जरूरत है। हमको मालूम है मदालसा थे, छह बच्चे थे और पालने में झुलाते झुलाते उन्होंने सबको ब्रह्म ज्ञानी बना दिया। राजा ने कहा कि अरे कम से कम एक को तो छोड़ दो हमारी विरासत को संभालने के लिए। तो ऐसी महिलाएं जो गार्गी के सदृश हो, जो मैत्रेयी के सदृश हो, ऐसी महिला जो अरुंधति की तरह हो, ऐसी महिलाओं की जरूरत है। और उनकी साधना के लिए विनोबा जी ने बनाया ब्रह्म विद्या मंदिर। ये बहनों का है और यहाँ बहनें ब्रह्म विद्या के लिए अर्थात परमात्मा प्राप्ति के लिए साधना करती हैं। दूसरा आश्रम उन्होंने बनाया और वो है बिहार में बोध गया में समन्वय आश्रम। ये समन्वय आश्रम क्या है? ये समन्वय आश्रम है कि जहां धर्म के साथ आचरण को हम जोड़ सकें, क्योंकि वो बुद्ध की धरती है। बोध गया बुद्ध की धरती है। बुद्ध की धरती में करुणा का और आचार्यों के अनुशासन का समन्वय हो, राजनीति का और धर्म का समन्वय हो, इसलिए वो समन्वय आश्रम है। वो है बोध गया में। और इसके बाद अगला आश्रम उन्होंने बनाया एक प्रस्थान आश्रम। ये भी 59 में बना था और ये प्रस्थान आश्रम है पठानकोट। इसको उन्होंने प्रस्थान आश्रम इसलिए कहा क्योंकि कश्मीर यहाँ से नजदीक है। एक तरफ हिमाचल की सीमा है, एक तरफ कश्मीर की सीमा है और एक तरफ पाकिस्तान की सीमा है। तो कश्मीरियों के साथ संपर्क और बाकी देशों के साथ हमारा शांति का कार्यक्रम हो, आदमी रहे, तैयार करे और वहां से प्रस्थान करे, इसलिए वो प्रस्थान आश्रम बनाया। एक इन्होंने बनाया इंदौर में, उसका नाम है विसर्जन आश्रम। जो पुरानी चीजें सड़ गई हैं, गल गई हैं, उनका विसर्जन करो और नई चीजों को अपने जीवन में लाकर उस आश्रम के द्वारा साध करके हम सर्जन करें। तो इसलिए इंदौर में बना विसर्जन आश्रम। इसी तरह से दक्षिण की भाषाओं को उत्तर और दक्षिण को जोड़ने के लिए उन्होंने कर्नाटका में, जो अभी बेंगलोर के पास है, कर्नाटका में उन्होंने विश्व नीडम की स्थापना की और एक महत्वपूर्ण आश्रम उन्होंने बनाया वह बनाया आसाम में, उत्तर लखीमपुर, अरुणाचल प्रदेश के पास। उसका नाम रखा मैत्री आश्रम। मैत्री आश्रम में आदमी से भी मैत्री, भगवान से भी मैत्री और समाज से भी मैत्री, सबके साथ मैत्री मैत्री आश्रम। इस तरह से विनोबा जी ने छह आश्रम अपने जीवन काल में बनाए और सैकड़ों किताबें लिखी। लेकिन जितनी किताबें विनोबा जी ने लिखी है, उन सब किताबों में मैं आपके सामने, क्योंकि समय कम हो रहा है, मैं आपके सामने एक किताब का ज़िक्र ज़रूर करूँगा और उसका नाम है गीता प्रवचन। ये गीता प्रवचन विनोबा जी की सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। विनोबा जी ने कहा कि अगर विनोबा की तस्वीर देखोगे या विनोबा को देखोगे तो क्या देखोगे? बाहर की एक आकृति। विनोबा क्या है? अगर ये देखना है तो गीता प्रवचन का नित्य अध्ययन करो, गीता प्रवचन को नित्य पढ़ो। तो ये गीता प्रवचन विनोबा जी की सबसे उत्कृष्ट रचना है, जिसमें विनोबा जी अपने को मानते हैं कि उनको तसल्ली हुई। विनोबा जी ने गीता प्रवचन को लिख करके अपने को काफी तुष्टि पाया या फिर उनको संतोष हुआ। गीता प्रवचन ऐसी चीज है जिसके 26 भाषाओं में अनुवाद हुए हैं और आज भी ये चल रहा है। हर आदमी के लिए, हर वर्ग के लिए गीता प्रवचन सबसे लाजवाब चीज है। हालाँकि गीताई भी है। गीताई क्यों है? तो गीताई इसलिए है कि गीता और आई, आई मराठी शब्द है जिसका अर्थ होता है माँ, तो गीता माता, तो उसी को कहा गीताई, गीता आई, गीताई अर्थात गीता माता। तो विनोबा जी की माँ गीता पढ़ती थे, समझती नहीं थे, संस्कृत के उच्चारण ढंग से नहीं होती थे। तो उनकी माँ ने कहा कि बेटा अगर इसका थोड़ा हिंदी कर देते, मतलब अपनी भाषा में बना देते, मराठी में अगर लिख देते तो हमको बड़ी सुविधा होती। तो उस समय तो विनोबा छोटे थे। माँ के गुजर जाने के बाद उन्होंने पहला काम यही किया कि उन्होंने गीताई की रचना की, मराठी भाषा में गीताई को लिखा और यह समझा कि हमने अपनी माँ के लिए जो उनको वचन दिया था वो मैंने पूरा किया। आगे गीताई को मराठी भाषा में जो और ज्यादा समझना चाहते हैं उनके लिए गीताई चिंतनिका है। और जो गीता प्रवचन को पढ़ते हैं, जिनको गीता में बहुत रुचि है, उसके लिए विनोबा जी ने आगे लिखा स्थित प्रज्ञ के लक्षण, वो और ज्यादा ऊपर उठने के लिए है। आगे आपके सामने एक दो बात और कह करके मैं अपनी बात खत्म कर दूं। विनोबा जी ने जो चीजें हमें दी हैं उन चीजों में एक बात है, जैसे एक सूत्र दिया उन्होंने, और सूत्र को अगर हम याद कर लें तो हमारे जीवन में बहुत सारी मुश्किलें आप ही आसान हो जाएगी। पहला है उनका कहना, सस्नेह सहजीवनम, सस्नेह सहजीवनम, हमको स्नेह पूर्वक समूह में कैसे जीना है, यह उन्होंने एक पहला पॉइंट कहा, सस्नेह सहजीवनम। दूसरा उन्होंने कहा गुण निवेदनम, हर व्यक्ति में, पशु पक्षी सब में जो उनकी अच्छाई है उसको हम कैसे ग्रहण करें, छिद्रान्वेषी न बने, गुणग्राही बने, तो गुण निवेदनम। और तीसरा उन्होंने कहा, एक सूत्र दिया, कटु वर्जनम, किसी की निंदा नहीं, किसी की शिकायत नहीं, किसी के साथ, किसी के लिए कोई धोखा की बात नहीं, किसी के लिए कोई कठोर वचन नहीं, किसी के लिए हिंसा नहीं, कटु वर्जनम। और चौथा और अंतिम सूत्र है उनका, काल जारणम, हम अभय को प्राप्त करें, हम मृत्यु पर विजय प्राप्त करें। ये चार चीजें उन्होंने हमें दी। इसके अतिरिक्त विनोबा जी ने जो कुछ भी दिया उसमें बहुत कुछ है हमारे बीच। सबसे पहले तो उन्होंने जैसे भूदान की बात की, उन्होंने राजनीति के लिए भी एक बात रखी, कहा कि अगर राजनीति विज्ञान के साथ मिल जाएगी और अगर उसको संभाला नहीं गया तो सर्वनाश हो जाएगा। और अगर आप देश को बचाना चाहते हैं, समाज को बचाना चाहते हैं, तो राजनीति को छोड़िए और राजनीति की जगह अध्यात्म को दीजिए। अध्यात्म के साथ जब विज्ञान चलेगा तो सर्वोदय होगा और यह सर्वोदय ही देश को और दुनिया को बचाएगा। सर्वोदय का मतलब भारत का सर्वोदय नहीं, सर्वोदय का मतलब राजस्थान और बिहार का सर्वोदय नहीं, सर्वोदय का मतलब मानव जाति का उत्थान, पूरे विश्व का कल्याण, सबके लिए अच्छा। तो आज आ, हमको लगता है कि अब समय पूरा हो रहा है, इसलिए मैं उनकी एक बात कह करके समाप्त कर दूं कि विनोबा जी प्रारंभ में पहले तो बिन्या कहलाते थे। बिन्या से जब वो विनोबा जी के पास, गांधी जी के पास गए तो विनोबा हो गए। विनोबा के बाद जब वो भूदान यात्रा में निकले तो लोगों ने उनको बाबा कहना शुरू किया और बाबा के बाद अंतिम अवस्था में वो राम हरि कहने लगे। तो जहां कहीं विनोबा को हस्ताक्षर करना होता था, अपने उत्तरार्ध काल में उन्होंने अपने हस्ताक्षर की जगह राम हरि लिखना शुरू किया। तो ये थे विनोबा राम हरि वाले, जिन्होंने सत्य प्रेम करुणा का संदेश हमारे लिए दिया है। सत्य राम, प्रेम कृष्ण, करुणा भगवान बुद्ध। तो इस साक्षात मूर्ति को हम जितना भी पढ़ें उतना ही कम है। विनोबा के बारे में हमें बहुत कुछ सीखने, समझने और जानने की जरूरत है। हमें मतलब, हमें का मतलब है इस पूरे हिंदुस्तान को, भारतवर्ष को, इस देश की जनता को, गांव को, शहर को, नेताओं को, राजनेताओं को, वैज्ञानिकों को, सबको समझने की जरूरत है। अब अंत में मैं आप सबका बहुत बहुत आभार मानता हूं। मेरे सामने श्री डॉक्टर पीसी जैन साहब हैं, मुजीब आज़ाद साहब हैं और तमाम किस्म के लोग हैं जिन्होंने इस कार्यक्रम को देखा है और अपनी शुभकामना दी है। मैं श्री देवेंद्र जोशी जी का हृदय से अपना आभार प्रकट करता हूँ कि उन्होंने एक मंच हमें उपस्थित कराया और मैं चाहूँगा कि अगर इस तरह की कभी कोई ज़रूरत पड़ती है तो आप निश्चित ही हमारी सेवा ले सकते हैं। मुझे इसमें खुशी होगी। आप सबको पुनः एक बार प्रणाम। सादर जय जगत।